दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है Dr K K Pandey और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं बात करूंगा कि fistula का Treatment मैं कैसे करता हूं, fistula में मैं किस चीज़ों का ध्यान रखता हूं और ऐसे क्या मैं करता हूं कि जिससे fistula में बहुत अच्छे परिणाम मुझे मिलते हैं। तो आज मैं अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करूंगा। दोस्तों अंत तक बने रहिएगा, ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। अगर आप खुद से Treatment करते हैं तो ये आपके बहुत काम आने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं।
हेल्थ केयर के ऑथेंटिक जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि नया अपडेट आपको मिलता रहे।
दोस्तों fistula का जब भी Treatment मैं करता हूँ तो मैं हमेशा ध्यान देता हूँ कॉन्स्टिट्यूशन पे कि पेशेंट का कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, उसके अकॉर्डिंग मुझे मेडिसिन देनी है। तो fistula को जैसा कि आप लोग जानते हैं कि fistula होता ही किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन के ख़राब होने की वजह से। कॉन्स्टिट्यूशन के ख़राब होने का मतलब क्या होता है कि जब भी कोई पेशेंट एक पर्टिकुलर चीज़ उसको पसंद होती है, पर्टिकुलर चीज़ें उसको अच्छी लगती हैं, अगर उसके अंदर कोई बदलाव आए, आप जानते हैं कि कोई भी बदलाव अगर होता है तो वह शुरुआत होता है मेंटल लेवल पे। जब भी कोई बीमारी पैदा होती है तो उसको फिजिकल लेवल पे अनटिल एंड अनलेस कि वो कोई बाहर से चोट न लगी हो, ठीक है, वो एक अलग इशू होता है, वो कॉजिटिव फैक्टर की वजह से होता है। मतलब बाहर से कोई चीज़ लगी, चोट लगी, कुछ भी हुआ, एक्सीडेंट हुआ, तो वो एक अलग इशू होता है। अदरवाइज जितनी भी चीज़ें होती हैं वो शुरुआत पहले ब्रेन से होती हैं, आपके मेंटल लेवल से सारी बीमारी शुरू होती है। तो अगर इसको जब आप सही करेंगे तभी आप फिजिकल लेवल की किसी बीमारी को दूर कर पाएंगे। तो ये आपको समझना ज़रूरी होता है। इसीलिए किसी बीमारी की ओरिजिन को पहले पहचानने की कोशिश करिए कि इसकी शुरुआत कहाँ से हुई है। जब मैं case taking करता हूँ तो मैं हमेशा ये बात ध्यान देता हूँ कि जो बीमारी मैं आ, मेरे सामने आई हुई है या जिस पेशेंट को मैं ट्रीट कर रहा हूँ उसकी शुरुआत कहाँ से हुई है। तो मैं case taking करते वक्त में हमेशा ये पूछता हूँ कि ये शुरुआत कैसे हुई है, ठीक है। अब जब मैं किसी से पूछता हूँ तो बड़ी बार ऐसे चीज़ मुझे मिलती हैं कि डॉक्टर साहब ये अभी दो तीन महीने पहले, छः महीने पहले, साल भर जब भी fistula की शुरुआत हुई तो पहले लैट्रिन के रास्ते के आसपास में दाना निकला, फिर वहाँ पे खुजली महसूस हुई या खुजली हुई, फिर दाना निकला और वो दाने से थोड़ा सा पस आना शुरू हुआ, बाद में उसमें से ब्लड आना शुरू हुआ, तो ऐसी कंडीशंस हुई। तो मैं उनसे बोलता हूँ कि ये कंडीशन जब हुई उसके पहले क्या हुआ था। तो मुझे पता है कि ज़्यादातर कंडीशन आप देखेंगे नाइन्टी परसेंट केसेस में क्या होता है कि पेशेंट को कब्जियत की शिकायत रहती है उसके दो तीन चार महीने पहले, पाँच छः महीने पहले अगर आप पता करेंगे तो कब्जियत ज़रूर होती है। और कब्जियत इस तरीके की कि हार्ड स्टूल हुआ, स्टूल हार्ड होने के बाद क्या हुआ कि स्टूल हार्ड होने के बाद क्रैक पड़ा, फिशर डेवलप हुआ, मतलब लैट्रिन के रास्ते में कट लगा, लैट्रिन करते समय जलन, दर्द ये सब महसूस हुआ पेशेंट को। उसने हल्का फुल्का Treatment लिया, सही हो गया, या कभी Treatment नहीं लिया, धीरे धीरे करके आराम उसमें होना शुरू हो गया।
ठीक है, तो दोस्तों बेसिकली क्या होता है कि वो कंडीशन होती है फिशर की। ये आपको हिस्ट्री मिलेगी पेशेंट की जब आप बात करेंगे तो, लैट्रिन कड़ी हुई और कड़ी होने के बाद में जलन महसूस हुई, ये आपको हिस्ट्री मिलती है। ठीक है, तो ये तो उस समय की हिस्ट्री है। फिर वही जो फिशर होता है बाद में धीरे धीरे अल्सर बनता है और बाद में वो fistula के रूप में डेवलप हो जाता है। ये मैंने अपने वीडियो में पहले बताया हुआ आपको। उसके पहले और जाइए आप कि पेशेंट की जो कंडीशन हार्ड स्टूल वाली हुई वो हुई क्यों। अगर आप उसके पहले के बारे में पता करेंगे और किसी चीज़ के बारे में कोई और आपको Treatment तो नहीं चल रहा था, कोई और बीमारी तो नहीं थी, किसी और चीज़ की मेडिसिन तो आप नहीं खा रहे थे, या कोई मेंटल टेंशन तो नहीं था, और कोई इशू आप जब पता करेंगे, जब पेशेंट से बातचीत करेंगे तो पेशेंट अपने बारे में जब अंदर की बातें बताना शुरू करता है तो आपको वहाँ से पता चलता है कि एक्चुअल में कभी-कभी हो सकता है कि पेशेंट बहुत ज़्यादा फिजिकल वर्क करने की वजह से, एक जगह बैठ करके काम करने की वजह से कब्जियत हो गई। कभी-कभी क्या होता है कि पेशेंट को मेंटल स्ट्रेस इतना ज़्यादा रहा, मानसिक तनाव इतना ज़्यादा रहा, उसकी वजह से कब्जियत हो गई। कभी पेशेंट को उसका पेट साफ़ नहीं हो रहा था, ठीक है, मतलब कोई ना कोई आपको मेंटल लेवल का कारण पकड़ में आएगा अगर आप देखेंगे ध्यान से तो। ठीक है, तो ये हो गया। बड़ी बार क्या होता है पेशेंट ये बातें नहीं बता पाते हैं या संकोच करते हैं, या कभी उनको ध्यान में नहीं आता है कि मानसिक तौर पे भी कोई समस्या हो सकती है, किसी बात से, किसी जेलसी की भावना उनके अंदर में है, किसी चीज़ को लेकर के, किसी ने कुछ बात उनको बोल दी, वो बात उनको अंदर बैठी हुई है। ये सारी बातें बड़ी डीप लेवल की हैं और ये पेशेंट अगर आप किसी से बात कर पाते हैं, कि ऐसी Case taking कर पाते हैं कि पेशेंट अपनी सारी बातें आपको बता दें, तो आप फिर उस लेवल पे जा कर के मेडिसिन को अगर देते हैं तो आप देखेंगे धीरे धीरे करके आप वहाँ से चीज़ें सही होनी शुरू हो जाती हैं। अब वहाँ से सही होने का फ़ायदा क्या होता है? देखिए, मेंटल लेवल जब सही होता है तो आप देखेंगे कि फिजिकल पे उसका असर आना शुरू होता है। जैसे एक इंसान मान लीजिए मेंटली स्ट्रेस रहा पहले बहुत ज़्यादा, मानसिक तनाव बहुत ज़्यादा रहा, मानसिक तनाव होने की वजह से जो उसकी नर्व एंडिंग्स होती हैं, चूँकि तीन ब्रेन होता है आप जानते हैं, ठीक है ना, हम लोग जानते हैं कि एक ही ब्रेन होता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, लेकिन सिर्फ यही नहीं होता, इसके अलावा एक आपका कार्डियक पोर्शन पे होता है, मतलब हार्ट के पास में, और एक होता है आपका गट ब्रेन जिसको बोलते हैं, ठीक है, मतलब आपकी जो पेट का एक वहाँ पे भी एक ब्रेन होता है। तो कभी-कभी ये डिस्टर्ब हो जाता है, तो वैसी कंडीशन में पेशेंट अगर ये डिस्टर्ब हुआ तो उसका असर यहाँ पे भी आता है, मतलब दिमाग डिस्टर्ब हुआ तो आपका ये किसी ने बात को कोई बहुत ज़्यादा डीपली सोच लिया, किसी ने कोई बात हर्ट हो गई, तो वो सारी चीज़ों की वजह से भी पेट ख़राब होता है। अब पेशेंट का अगर ये सही नहीं है और पेट ख़राब हुआ और आपने मान लीजिए दवा दे दिया सैलिसिया, मायरिस्टिका या और कोई नाइट्रिक एसिड, कोई भी ऐसी दवा दे दी आपने, उसको लगा कि आपने ठीक कर दिया, लेकिन चूंकि ये सही नहीं हुआ तो क्या होगा, बाद में फिर से कॉन्स्टिपेशन क्रिएट होगा, फिर से ये कंडीशन डेवलप हो जाएगी। तो आपने एक्चुअल में यहाँ से तो ठीक कर दिया पेट की चीज़ों से, लेकिन ये ठीक नहीं हुआ तो फिर दोबारा होने की पूरी संभावना है। तो आपने अगर जड़ से समाप्त करना है तो आपको कॉन्स्टिट्यूशन पे जाना पड़ेगा।
कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि फिजिकल बनावट कैसी है, कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब ये भी है कि उसके साथ में और क्या क्या उसके थॉट प्रोसेस क्या चल रहा है, क्या सोच रहा है पेशेंट, उसके डिज़ायर एवर्जन्स क्या हैं और कई सारी चीज़ें, ठीक है। पेशेंट क्या पसंद करता है, ठंडा पानी पसंद है, गर्म पानी पसंद है, खुली हवा पसंद है, कमरे के अंदर रहना पसंद है, गुस्सा ज़्यादा करता है या बहुत ज़्यादा इमोशनल है, रो देता है बात बात पे, अपनी बात बताते बताते रोक देता है। ऐसी तमाम बातें हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन को डिफाइन करती हैं। तो ये सारी बातें जब आप एक पेशेंट से पूछते हैं, वो सारी बातें आपके सामने आती हैं, फिर उसको आप रेपर्टराइज करते हो रेपर्टरी से, ठीक है, या आपकी जैसी नॉलेज है उस हिसाब से, या जो आपके पास सुविधा है, तो आपको उसके बाद जो मेडिसिन निकल कर के आती है वो होती है कॉन्स्टिट्यूशन मेडिसिन। और मैं जो करता हूँ, मैं आपको अपना बताता हूँ कि मैं case taking पहले अच्छे से करता हूँ। मेरी case taking करने में एक घंटे का टाइम लगता है, उसके लिए मैं फ़ीस भी लेता हूँ, ठीक है। तो जो टाइम लगता है उस टाइम में मैं बहुत सारी बातें करता हूँ, बहुत सारी चीज़ें पूछता हूँ पेशेंट से, जिन्होंने मुझसे case taking कराया हुआ है, जिनका मैं केस हैंडल कर रहा हूँ, उनको पता है मैं कैसे बातचीत करता हूँ, कैसी चीज़ें पूछता हूँ, तो वो सारी बातें होती हैं। उसके बाद फिर जब ये हो जाता है, उसके बाद मेरा प्रोसेस होता है, उसको मैं रेपर्टराइज़ करता हूँ, ठीक है। मैं सॉफ्टवेयर से रेपर्टराइज करता हूँ, ठीक है, मेरे पास सॉफ्टवेयर है तो मैं वहाँ से उसको रेपर्टराइज़ करता हूँ। उसका फ़ायदा क्या होता है कि एक्यूरेसी काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। देखिए, हम वैसे भी कर सकते हैं, जैसे मैं क्लिनिक पे पेशेंट देखता हूँ तो यहाँ पे इतना टाइम नहीं होता कि मैं हर एक पेशेंट को उतना रेपर्टराइज़ करूँ मैं, ठीक है। कुछ खास केस होते हैं या टिपिकल केस होते हैं तो वहाँ पे करने की आवश्यकता होती है। तो वैसी कंडीशन में जब मैं fistula का या कोई ऐसा ऑनलाइन पेशेंट देख रहा होता हूँ तो मैं लगभग हर पेशेंट को case taking करता हूँ उसी से। मेरा Repertorisation जो होता है वो सारा कुछ होता है सॉफ्टवेयर के माध्यम से। तो उससे फ़ायदा क्या होता है, एक्यूरेसी जैसा कि मैंने बताया कि बढ़ जाती है, काफ़ी एक्यूरेट मेडिसिन निकल करके आती है। फिर जब वो मेडिसिन कोई भी पेशेंट यूज़ करता है तो उसके ठीक होने की संभावना और ज़्यादा बढ़ जाती है। प्लस उसकी और अगली कौन सी मेडिसिन होती हैं, ये सारी चीज़ें भी, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि एक बार आपने कोई मेडिसिन ले ली और वही मेडिसिन हमेशा आपकी चलती रहेगी। जैसे सिम्टम चेंज हो गए वैसे मेडिसिन भी चेंज होती है। जब हम दवा देते हैं तो बड़ी बार जो पुराने चीज़ें होती हैं, बड़ी बार एलोपैथिक मेडिसिन आपने दिया, कोई सिम्टम दबा हुआ है, दवा देने के बाद से वो सिम्टम्स आते हैं, तो वैसी कंडीशन में आपको एक अनुभवी डॉक्टर की आवश्यकता होती है कि वो पता करे कि कब सिचुएशन में कौन सी दवा देनी है, कोई सिम्टम नया आया है तो वहाँ पे कौन सी दवा की आवश्यकता पड़ेगी, ये उसी दवा से ठीक होगा या कोई और दवा की ज़रूरत पड़ेगी, वो आपका डॉक्टर जानता है, ठीक है। इसलिए किसी अनुभवी डॉक्टर की आवश्यकता पड़ती है, अदरवाइज हर कोई अपने आप ही ठीक कर ले सारी चीज़ों को, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। या तो आपका नॉलेज उस लेवल का है कि आपको सारे सिम्टम के हिसाब से मेडिसिन पता है, फिर आप भी खुद भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन वो पता होना चाहिए, अदरवाइज आप केस को बिगाड़ देंगे। तो इसका हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। तो मैं जो करता हूँ, मैं वही बता रहा था, उसके बाद फिर मैं मेडिसिन बताता हूँ और पेशेंट उसको उनको यूज़ करते हैं। बीच बीच में जो सिम्टम्स होते हैं चेंज होते रहते हैं, वो मैं बताता रहता हूँ, गाइड करता रहता हूँ कब कौन सी मेडिसिन कैसे लेनी है।
तो दोस्तों ये मेरा अपना तरीका है कि मैं कैसे करता हूँ। मैं केस टेकिंग पे ज़्यादा फोकस करता हूँ। केस टेकिंग अगर आपकी सही से हुई है तो आपकी सिम्टम्स पेशेंट बड़ी बार आपने सिम्टम्स जब बताते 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 अगर आपकी नॉलेज अच्छी है तो आप देखेंगे कि आपके सारे सिम्टम्स पेशेंट ऑलमोस्ट बता देता है कि मुझे कौन सी मेडिसिन की आवश्यकता है। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा केस टेकिंग पर फोकस करना है और ये तरीका अपनाना है जो मैंने आपको बताया। अपने नॉलेज को बढ़ाना है। अगर आप खुद से मेडिसिन लेते हैं तो अपने नॉलेज को बढ़ाइए। आपको पता होना चाहिए कि आ, किसी को अगर ठंडा पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है, किसी को गर्म पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है, किसी को अगर मीठा पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है, किसी को नमकीन पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है, किसी को दोनों पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है, है ना। कोई कोई इरिटेबल बहुत ज़्यादा है तो उसमें कौन सी मेडिसिन देनी है, कोई बहुत ज़्यादा भावुक हो तो उसको कौन सी मेडिसिन देनी है, किसी को साथ में रहना पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है, किसी को अकेले रहना पसंद है तो कौन सी मेडिसिन देनी है। अब आपको ये ऐसी बहुत, ये तो मैं थोड़ी सी बातें बता रहा हूँ आपको, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। अगर आपको ये सारी चीज़ें पता है तो डेफिनेटली आप भी बहुत अच्छी केस टेकिंग कर सकते हैं और आप किसी भी बीमारी को दूर कर सकते हैं। मैं सिर्फ fistula या फिशर या पाइल्स की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई भी बीमारी आप दूर कर सकते हैं अगर आपको सारी चीज़ें पता है तो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की जानकारी से आप लोगों को फ़ायदा ज़रूर होगा। जो लोग केस टेकिंग खुद से करते हैं उनको भी फ़ायदा होगा और जो खुद से अपनी Treatment करते हैं उनको भी फ़ायदा होगा। इवन जो Treatment ले रहे हैं उनको भी फ़ायदा होगा इससे, क्योंकि आपको पता होगा कि आपको प्रॉपर गाइडेंस कैसे मिलेगा, आपको पता होगा कि आपको प्रॉपर क्या-क्या चीज़ें जानने की आवश्यकता है। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस जानकारी से फ़ायदा होगा। फिर मिलते हूँ एक और नए वीडियो में। अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें इस तरह की तमाम जानकारियाँ मैं आपको देता रहता हूँ, जो भी मेरा अनुभव होता है वो भी मैं देता हूँ। बहुत ही जल्दी जो लोग fistula से काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट जिनके अंदर आया हुआ है उनका भी वीडियो मैं जल्दी आपके सामने लेकर के आऊँगा। ठीक है, तो दोस्तों हंसते रहिए, खिलखिलाते रहिए। फिर मिलता हूँ एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।